अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस पर राजपथ पर हजारों की संख्या में लोगों ने योग किया। इस मौके पर कुछ इंस्टीट्यूट्स के छात्राओं ने योग के जरिए लोगों को निरोग रहने का मैसेज दिया। छात्राओं से बात की हमारे दिल्ली के ब्यूरो चीफ नागेंद्र भाटी ने।
अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस के मौके पर इस वक्त हम राजपथ पर हैं। यहाँ सुबह छः बजे से ही लोगों ने आसन किया था और इस वक्त की यदि बात करें तो आसन जो है, योगा जो है वो ख़त्म हो चुका है और अब ज़्यादातर लोग अपने घर जा चुके हैं। कुछ बच्चे हैं जो यहाँ पर अभी भी योगा के ज़रिए लोगों को मैसेज दे रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग योगा करें और निरोग रहें। कुछ बच्चे हैं, उनसे हम बात करने की कोशिश करते हैं। आप ज़रा बताइए कि योगा के क्या-क्या बेनिफिट्स हैं और सबसे पहले ये कि आप किस इंस्टीट्यूट से आए हैं और किस वक्त यहाँ आए थे?
अ, मैं मोरारजी देसाई इंस्टीट्यूट से आई हूँ। हम लोग यहाँ पे सुबह छः बजे से आए हुए हैं क्योंकि यहाँ पे प्रोग्राम बहुत सुबह ही स्टार्ट हो जाता है, क्योंकि एज हम लोग बोल हम लोग को पता है कि योगा जो है हमें मॉर्निंग में करना चाहिए, तो इसलिए हम लोग सुबह से ही आए हुए हैं। हमारा प्रोग्राम मॉर्निंग से ही था और हम अभी आपको कुछ आसना के थ्रू बेनिफिट्स बताएंगे। तो आप आसन देखिए, ये चक्र आसन है और चक्र आसन से आपका रीढ़ की हड्डी का पूरी पूरी तरह विकास होता है, ठीक है। जो अगर फ्लेक्सिबिलिटी, ऐसा बोलते हैं फ्लेक्सिबिलिटी जितनी होगी ना बॉडी में उतना ही शरीर वो रहेगा, अटेंटिव रहेगा। तो इसीलिए हम चक्रासन का चक्रासन की प्रैक्टिस करते हैं। जितना आप अपनी रीढ़ की हड्डी को मोड़ने का प्रयास करेंगे उतनी ही आपकी फ्लेक्सिबिलिटी बढ़ेगी, उतनी ही आपका कमर का दर्द कम होगा। और
अच्छा, यदि आस, ये योग की बात करें खासतौर से महिलाओं के लिए इसके क्या बेनिफिट्स हैं और जो महिलाएं योग से वंचित हैं या नहीं करती हैं उनको क्या मैसेज आप देंगे?
मैं यही मैसेज देना चाहूँगी, जो लोग योग नहीं करते हैं वो आज से ही योग शुरू करें। बहुत अच्छा मौका हमें मिल रहा है कि हम लोग योग को इस तरीके से सेलिब्रेट कर रहे हैं कि आज पांचवा अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जा रहा है। और ये सब सबसे पहले मैं thanks तो कहूँगी मोदी जी को जिन्होंने इस योगा को इस स्तर तक पहुँचाया। तो और जो योगा आप शुरू करना चाहते हैं या नहीं करते हैं, सबसे अच्छा मैसेज आज का दिन है कि आज से योगा शुरू करें।
अच्छा, अभी कौन सा योगा करने जा रहे हैं और उसका क्या बेनिफिट्स है?
अभी जो ये मेरे साथी हैं ये लोग आपको वृक्षासन करके दिखाएंगे। वृक्षासन के बहुत सारे बेनिफिट्स हैं। अगर मैं शुरुआत करूं पहले फर्स्ट जो है, इससे आपकी कंसंट्रेशन पावर बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ करती है। बच्चों को ये सबसे ज़्यादा करना चाहिए। बच्चे खेल कूद में ऐसे आसन कर लेते हैं और ऐसा करने से ना उनकी कंसंट्रेशन पावर इतनी बढ़ती है कि आगे किसी भी आप कोई भी फोकस करना चाहते हैं ना किसी भी टॉपिक पे किसी भी, तो आपकी फोकस बहुत इम्प्रूव होता है इससे। और जो पैरों की जो मसल्स हैं वो इनको स्ट्रेंथनिंग मिलती है।
और यदि आगे किसी आसन की बात करें, क्योंकि वक्त ज़्यादा नहीं होता है हमारे पास भी, तो एक आखिरी आसन या योगा आप इनसे कराएं और उसके बेनिफिट्स बताएं।
मैं इनसे जो नेक्स्ट आसन करवाना कहती हूँ तो ताड़ आसन। ताड़ आसन हम लोग चेयर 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 पे भी बैठकर कर सकते हैं और खड़े होके कहीं भी बैठकर हम लोग ताड़ासन की प्रैक्टिस कर सकते हैं। अगर हम अगर हम बात करें ना, आप ऑफिस में भी हैं तो आप ताड़ासन की प्रैक्टिस वहाँ पे भी कर सकते हैं। आप अगर खड़े होके वर्क कर रहे हैं तो आप ताड़ासन की प्रैक्टिस वहाँ भी कर सकते हैं। आपका खड़े होने का, बैठने का काम है, इवन इस आसन को आप लेट के भी कर सकते हैं। ये आसन तीनों तरीके से तीनों पोजीशन में किया जा सकता है। और इसका बेनिफिट ये है कि ये पूरी पूरे जो बॉडी की मसल्स है ना, उनको स्ट्रेंथिंग प्रोवाइड करता है, एक एक्टिवेशन प्रोवाइड करता है बॉडी में। सुबह उठते ही आप, आपने कभी देखा भी होगा, आप बेड पे उठते हैं ना तो इस तरीके से अंगड़ाई लेते हैं, तो वही सारे आसन हैं, वही नेचर से सारे आसन लिए गए हैं, तो ऐसा कुछ भी नहीं है, हम लोग सब नेचर से ही सीख रहे हैं। तो ये सब वो है, मतलब उसी की प्रैक्टिस है ताड़ासन।
बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो ये बच्चे हैं जो कि योगा कर रहे हैं और क्योंकि आज पांचवा अंतर्राष्ट्रीय योगा दिवस है तो उस पर गर्व भी है कि जो हमारी परंपरा थी आज उसको दुनिया ने अपनाया है और दुनिया अपना रही है। कैमरामैन शिवाकांत के साथ नागेंद्र भाटी, tv24, दिल्ली।